बच्चों, अब तक हमने चालन और संवहन के द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण किस प्रकार से होता है उसको देखा। अब हम रेडिएशन या फिर विकिरण के बारे में जानते हैं। अच्छा, धूप में अगर गाड़ी रखी हुई है तो आप जानते हैं वो गर्म हो जाती है। उसकी सीट पर बैठने का जो अनुभव है बड़ा ही भयानक होता है गर्मी के दिनों में। साथ ही जैसे कोई पत्थर रखी हुई है धूप में तो वो भी गर्म हो जाती है। वो गर्म कैसे हो रही है? असल में सूर्य से जो विकिरण, उष्मीय विकिरण आ रहा है, उसी उष्मीय विकिरण के द्वारा वो जो गाड़ी है या वो जो पत्थर है गर्म हो रही है। या तवा जो है वो गैस पे चढ़ी हुई है, आप तवा को, तवा के पास हाथ को ले जाएंगे तो आपको तवा गर्म लगेगी, तवा को बिना छुए भी तवा गर्म लगेगी। क्यों? क्योंकि तवा से भी कुछ चीज़ निकल रही है, कुछ विकिरण निकल रही है। असल में कोई भी तप्त वस्तु, किसी भी वस्तु को अगर हम गर्म करें तो उससे एक तापमान के कारण, उसको गर्म करने से उसके तापमान में वृद्धि के कारण, उसके ताप के कारण एक विकिरण निकलती है, उसको हम उष्मीय विकिरण कहते हैं। असल में परम शून्य ताप के परे, परम शून्य ताप से ज़्यादा किसी भी चीज़ का अगर ताप है, मतलब जीरो केल्विन से अधिक ताप है किसी भी वस्तु का, तो उससे एक विकिरण ऊर्जा निकलती है, उसी को हम कहते हैं उष्मीय विकिरण। इनके कुछ गुण होते हैं जिनके बारे में हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहला गुण ये है कि ये प्रकाश की चाल से गमन करते हैं। प्रकाश की चाल तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होती है, तो उसमें विकिरणों की भी चाल वही होती है। इनके संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। जैसा कि अभी मैंने बताया कि सूर्य से विकिरण आ रहा है, तो सूर्य से पृथ्वी के बीच में तो निर्वात भी है, फिर भी विकिरण आ रहा है, मतलब उसमें विकिरण के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। ये जो है प्रकाश की भांति विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं। जैसे प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंग तरंग है, उसी तरह से उष्मीय विकिरण भी विद्युत चुंबकीय तरंग है। इनको अवरक्त तरंगें भी कहते हैं। विद्युत चुंबकीय तरंगों के बारे में ट्वेल्थ में और विस्तार से पढ़ा जाएगा। आ, उनकी एक फैमिली होती है विद्युत चुंबकीय तरंगों की, वो एक बड़ा टॉपिक है। तो विद्युत चुंबकीय तरंगों के अंदर ही प्रकाश तरंगें आती हैं, जो दृश्य तरंगें जिनको हम देख पाते हैं, और उसी के अंतर्गत कुछ तरंगें होती हैं जिनको हम अवरक्त तरंगें कहते हैं, और वही वाक, वही जो है उष्मीय विकिरण भी है। इसका नेक्स्ट जो गुण है वो ये है कि जो माध्यम उष्मीय विकिरण को जाने देता है उष्मीय विकिरण उस माध्यम को गर्म नहीं करता। जो माध्यम उष्मीय विकिरण को जाने देता है उस माध्यम को उष्मीय विकिरण गर्म नहीं करता, लेकिन जो माध्यम उष्मीय विकिरण को रोक लेता है उस माध्यम को उष्मीय विकिरण गर्म कर देता है। इनका अगला गुण है कि ये जो उष्मीय विकिरण है प्रकाश की किरणों की भांति परावर्तन, अपवर्तन के गुणों का पालन करती हैं। साथ ही प्रकाश जिस तरह से व्यतिकरण और ध्रुवण के गुणों का पालन करता है, उसी तरह ये प्रकाश की भांति व्यतिकरण, विवर्तन एवं ध्रुवण के गुणों का भी पालन करती हैं। इनका और एक गुण है, अंतिम गुण है ये कि ये व्युत्क्रम वर्ग के नियम का पालन करती हैं। मतलब कि स्रोत से दूरी जितनी बढ़ेगी, स्रोत से दूरी जितनी बढ़ेगी, जो उसमें विकिरण की तीव्रता है उतनी ही कम होगी। तो इस तरह से ये इनके गुण हैं। अब हम चालन, संवहन और जो विकिरण है इसमें एक तुलनात्मक अध्ययन कर लेते हैं कि तीनों में क्या अंतर है। तो सबसे पहले हम देखते हैं चालन। तो हम जानते हैं कि चालन क्या है। चालन की विधि में ताप पतन की दिशा में प्रत्येक अणु समीपवर्ती अणु को ऊष्मा स्थानांतरित करता है। मतलब ताप जिधर कम होता है उस दिशा में जो है प्रत्येक अणु जो है सामने वाले अणु को, उसके आगे वाले अणु को अपनी ऊष्मा देता है। संवहन क्या है? संवहन की विधि में कण ऊष्मा स्रोत से ऊष्मा लेकर ठंडे भाग की ओर चले जाते हैं। और विकिरण क्या है? विकिरण में ऊष्मा स्रोत से माध्यम को बिना प्रभावित किए ऊष्मा विकिरण का संचरण होता है। अगला देखते हैं कि चालन में माध्यम की आवश्यकता होती है, संवहन में भी माध्यम की आवश्यकता होती है, लेकिन विकिरण में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। अगला, चालन में माध्यम जो है गर्म हो जाता है, संवहन में भी गर्म हो जाता है, लेकिन विकिरण में माध्यम जो है अप्रभावित रहता है। अगर माध्यम अगर रोक रहा है उसको तो गर्म होगा, लेकिन माध्यम अगर नहीं रोक रहा है तो क्या होगा, अप्रभावित होगा। चालन से जो है, चालन की विधि द्वारा धातुएँ एवं ठोस पदार्थ गर्म होते हैं। संवहन की विधि से द्रव और जनरली जो द्रव और गैसें जो हैं वो संवहन की विधि से गर्म होती हैं, जबकि विकिरण से ठोस, द्रव और गर्म, ठोस, द्रव और गैस, मतलब जो भी विकिरण को रोकेगा वो गर्म हो जाएगा। अगला जो है, चालन में जो है ऊष्मा स्थानांतरण की गति धीमी होती है, संवहन में भी धीमी होगी। चालन और संवहन, इसमें ऊष्मा स्थानांतरण जो है धीमे गति से होती है, जबकि विकिरण में जो ऊष्मीय विकिरण है वो बहुत तेज गति से आता है, लगभग प्रकाश की गति से तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से ऊष्मीय विकिरण का संचरण होता है। तो जो विकिरण की विधि है उसमें बहुत ही तेज गति से ऊष्मा का स्थानांतरण होता है, जबकि चालन और संवहन में बहुत ही धीमी गति से होता है। अंतिम इनमें जो अंतर है वो ये है कि चालन में ऊष्मा स्थानांतरण टेढ़े मेढ़े मार्ग से हो सकता है, साथ ही संवहन में भी ऊष्मा का जो स्थानांतरण है वो टेढ़े मेढ़े मार्ग से होता है, लेकिन जो विकिरण है उसमें स्थानांतरण हमेशा सरल रेखा से होता है। सरल रेखा का जो मार्ग है उस मार्ग से ऊष्मा स्थानांतरण होता है। जैसे प्रकाश जो है सरल रेखा में गति करती है तो ऊष्मीय विकिरण भी सरल रेखा में गति करती है। तो चालन और संवहन में ऊष्मा का स्थानांतरण टेढ़े मेढ़े मार्ग से हो सकता है, लेकिन विकिरण में ऊष्मा का जो स्थानांतरण है सरल रेखा में होता है। आइए अब हम न्यूटन के शीतलन नियम को देखते हैं। बच्चों, एक गर्मा गर्म चाय आप ऐसे जगह में पी रहे हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड है, जैसे कि कश्मीर, और उसी चाय को आप रायपुर जैसे शहर में पी रहे हैं जहाँ ठंडी नहीं रहती, गर्मी थोड़ी बहुत रहती है। तो जो चाय का जो कप है या जो चाय है कहाँ पर ज़्यादा ठंडा होगा? निश्चित रूप से वहाँ पर ज़्यादा जल्दी ठंडा होगा जहाँ पर ठंडी ज़्यादा है, मतलब कि कश्मीर में। तुलनात्मक रूप से रायपुर में वो चाय जो है जल्दी ठंडा नहीं होगा, कश्मीर में जल्दी ठंडा होगा। इसी यही जो नियम है इसको कहते हैं न्यूटन का शीतलन नियम। तो न्यूटन का शीतलन नियम क्या कहता है कि अगर कोई वस्तु और वातावरण के ताप में डिफरेंस ज़्यादा है, वस्तु और वातावरण के ताप में डिफरेंस ज़्यादा है तो जल्दी ठंडी होगी, और वस्तु और वातावरण के ताप में डिफरेंस कम है तो ठंडी मतलब कि वो जल्दी ठंडी नहीं होगी, मतलब वो धीरे धीरे ठंडी होगी। इसका हम इस तरह से इसके परिभाषा को देख सकते हैं कि यदि वस्तु के ताप और उसके चारों ओर के वातावरण के ताप में अधिक अंतर न हो तो उसके वस्तु की शीतलन की दर, वस्तु के शीतलन की दर वस्तु के मध्यमान ताप और उसके चारों ओर के वातावरण के तापांतर के अनुक्रमानुपाती होती है। बेसिकली ये यही कहना चाह रहा है कि वस्तु और वातावरण के ताप में जितना डिफरेंस होगा वस्तु उतनी जल्दी ठंडी होगी, और वस्तु और वातावरण के ताप में अगर डिफरेंस कम है तो धीरे धीरे ठंडा होगा।
इसका जो गणितीय रूप है इसको देख लेते हैं। मान लेते हैं कोई वस्तु टी समय अंतराल में T1 Celsius से T2 Celsius तक शीतल होती है, ठंडा होती है। तब जो शीतलन की दर होगी वो क्या हो जाएगी, T one minus T two by T upon T, T one minus T two upon T. और वस्तु का जो मध्यमान ताप है, T1 से T2 ठंडा हुई तो मध्यमान ताप हो जाएगा T one plus T two by two. यदि यहाँ पर वातावरण का ताप T zero Celsius, T naught Celsius है, वातावरण का ताप अगर टी नॉट सेल्सियस है, तब वस्तु का मध्यमान ताप और वातावरण के बीच का जो तापांतर है वो हो जाएगा T one plus T two upon two minus T naught. ये वस्तु का मध्यमान ताप और वातावरण के बीच का तापांतर हो जाएगा। अब शीतलन का नियम क्या कहता है कि जो शीतलन की दर है वो अनुक्रमानुपाती होगा इस तापांतर के। तो शीतलन की दर T one minus T two upon T proportional T हो जाएगा T one plus T two upon two minus T naught. बराबर करने के लिए एक नियतांक लगाएंगे के, जहाँ के एक आनुपातिक नियतांक है। तो ये जो समीकरण है ये न्यूटन के शीतलन के नियम का गणितीय रूप है। इसका उपयोग करके हम आगे सवाल भी बनाएंगे। अच्छा, जो न्यूटन का जो शीतलन नियम है इसकी कुछ सीमाएं भी रहती हैं, सीमाएं भी हैं, कुछ लिमिटेशंस है। पहला लिमिटेशंस ये है कि ये तब बहुत अच्छे से वर्क करेगा न्यूटन का शीतलन नियम जब वस्तु और उसके आसपास के जो वातावरण का ताप है उसमें 30 सेल्सियस से अधिक का अंतर ना हो। ये पहला उसकी शर्त है। दूसरा ये है कि ऊष्मा की जो हानि है वो केवल विकिरण के द्वारा ही होनी चाहिए, चालन या संवहन के द्वारा नहीं होनी चाहिए। ऊष्मा की हानि केवल विकिरण के द्वारा ही ऊष्मा की हानि होनी चाहिए। तीसरा है, जिस सतह से विकिरण के द्वारा ऊष्मा का क्षय हो रहा है वो जो सतह है उसका क्षेत्रफल और उसकी प्रकृति जो है ऊष्मा खोते समय तक नहीं बदलनी चाहिए। ऊष्मा का जो क्षय हो रहा है विकिरण के द्वारा जिस सतह से हो रहा है उसकी प्रकृति और क्षेत्रफल नहीं बदलनी चाहिए। तो ये उसके लिमिटेशन है। अब एक प्रश्न के माध्यम से, एक एग्जाम्पल के माध्यम से हम न्यूटन के शीतलन के नियम को समझते हैं। यदि किसी वस्तु को 100 डिग्री सेल्सियस से 60 डिग्री सेल्सियस तक शीतल होने में 3 मिनट का समय लगता है, तो इसी वस्तु को 60 डिग्री सेल्सियस से 20 डिग्री सेल्सियस तक ठंडा होने में कितना समय लगेगा, जबकि आसपास के वातावरण का ताप 10 डिग्री सेल्सियस है। तो ये प्रश्न है हमारे पास। तो देखिए, 100 डिग्री सेल्सियस से 60 डिग्री सेल्सियस तक शीतल होने में 3 मिनट का समय लग रहा है। तो 100 से 60 तो मध्यमान ताप हो गया 80, तो मध्यमान ताप 80 है और वातावरण का ताप है 10, तो जो टेम्परेचर का डिफरेंस है पहले वाली स्थिति में 70 है और उस स्थिति में ठंडा होने में तीन मिनट का समय लग रहा है। बाद की स्थिति में हम देख रहे हैं कि 60 से 20 ठंडा हो रहा है, मतलब कि मध्यमान ताप हो जाएगा 40। तो मध्यमान ताप 40 और वातावरण का ताप वही है 10, तो अब की स्थिति में तो टेम्परेचर डिफरेंस है वो 30 है। तो जो टेम्परेचर डिफरेंस है अभी कम है, 30 है, तो निश्चित रूप से सेकंड वाली जो स्थिति है वहाँ ठंडा होने में ज़्यादा समय लगेगा, क्योंकि टेम्परेचर डिफरेंस कम है तो ठंडा होने में ज़्यादा समय लगेगा। और पहले तो तीन मिनट लग रहा है तो बाद में ज़्यादा समय लगेगा। इसको हम देख लेते हैं, पहले सवाल को बना लेते हैं कि कितना समय आ रहा है। तो न्यूटन का शीतलन नियम हमें पता है, उसको लिख लेते हैं T one minus T two upon T equal to K T one plus T two by two minus T naught. यहाँ पर पहली स्थिति को हम देख लेते हैं कि पहली स्थिति में जो टी वन है वो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है और कहाँ तक शीतल हो रहा है, साठ डिग्री सेल्सियस। तो टी टू बराबर साठ हो जाएगा। कितने समय में? तीन मिनट में। तो टी बराबर तीन मिनट और उसको सेकंड में रखेंगे तो 180 सेकंड हो जाएगा। और जो वातावरण का ताप है मतलब टी नॉट है वो 10 डिग्री सेल्सियस है। सूत्र में मान रख देते हैं तो 100 माइनस सिक्सटी, सौ ऋण साठ बटे एक सौ अस्सी बराबर के और कोष्टक में सौ धन साठ बटे दो ऋण दस। और इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा दो बटे नौ, सौ में साठ गया चालीस, चालीस बटे अस्सी, तो वो हो जाएगा दो बटे नौ हो जाएगा, सॉरी चालीस बटे एक सौ अस्सी, तो काटेंगे तो दो बटे नौ हो जाएगा और बराबर इधर आ जाएगा सत्तर के। तो यहाँ से के का मान निकल जाएगा, के बराबर एक बटे तीन सौ पंद्रह। अब इस के के मान को आ, दूसरे वाले कंडीशन में रख के हम समय निकालेंगे कि कितना समय में वो साठ डिग्री से बीस डिग्री तक ठंडा हो रहा है। तो दूसरी स्थिति में हम देखते हैं कि टी वन यहाँ पर साठ डिग्री सेल्सियस है, टी टू बीस डिग्री सेल्सियस है और टी नॉट जो है दस डिग्री सेल्सियस ही रहेगा। तो सूत्र में इन मानों को रख देते हैं। अब की बार हमें टी निकालना है तो साठ ऋण बीस और टी निकालना है तो टी के बदले टी लिख देते हैं बराबर के के बदले एक बटे तीन सौ पंद्रह और यहाँ पर साठ धन बीस बटे दो ऋण दस।
थोड़ा सॉल्व करेंगे उसको आगे तो यहाँ आ जाएगा चालीस बटे टी बराबर तीस बटे तीन सौ पंद्रह। यहाँ से हम टी का मान हमें निकल जाएगा टी बराबर तीन सौ पंद्रह गुणी चालीस बटे तीस, और इस तरह से टी का मान आ जाएगा चार सौ बीस सेकेंड या फिर सात मिनट। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि 100 डिग्री से 60 डिग्री सेल्सियस तक किसी वस्तु को गर्म होने में अगर तीन मिनट का समय लग रहा है तो उसी वस्तु को 60 डिग्री से 20 डिग्री सेल्सियस तक गर्म होने में सात मिनट लग रहा है। दोनों ही कंडीशन में 40 डिग्री का जो तापमान कम हो रहा है और वातावरण का ताप वही है और दोनों ही स्थिति में 40 डिग्री का तापमान कम हो रहा है, लेकिन पहली वाली स्थिति में तीन मिनट लग रहा है और दूसरी वाली स्थिति में सात मिनट लग रहा है। बच्चों आइए अब हम अवशोषण क्षमता, पारगमन क्षमता और परावर्तन क्षमता के बारे में जानते हैं। जैसे आप घर में हैं और खिड़की के पास, कांच की खिड़की है, उसके पास खड़े हैं, तो आप देखेंगे कि खिड़की से धूप आती है और आपको थोड़ा गर्म लगता है। मतलब वो खिड़की क्या कर रही है, वो जो उष्मीय विकिरण है उसको अपने अंदर से आने दे रही है और उसके अंदर से पारगमित होके आ रही है और आपको फील हो रहा है, गर्म लग रहा है। साथ ही आप उस कांच की खिड़की को छुएंगे तो आपको वो भी गर्म लगेगा, मतलब कि वो कांच की खिड़की भी क्या कर रही है, उष्मीय विकिरण को अपने आप में अवशोषित कर रही है और वो जो है खुद भी गर्म हो जा रही है। साथ ही कुछ हिस्सा को परावर्तित भी करती है। तो इस तरह हम देखते हैं कि कोई भी वस्तु में जब उष्मीय विकिरण आपतित होता है, मान लो उष्मीय विकिरण क्यू आपतित हुआ, तो उसका कुछ हिस्सा को अवशोषित कर लेता है, कुछ हिस्सा को पारगमित कर देता है और कुछ हिस्सा को रिफ्लेक्ट कर देता है, परावर्तित कर देता है। अगर आपतित उष्मीय विकिरण क्यू है और जो अवशोषित ऊष्मा है उसको ए मान लेते हैं और जो पारगमित ऊष्मा है उसको टी मान लेते हैं और परावर्तित ऊष्मा को आर मान लेते हैं, तब क्यू बराबर क्या हो जाएगा, A plus T plus R, मतलब कि जो क्यू है वो तीनों का योग होगा। अब इस समीकरण में अगर क्यू का भाग दे देंगे दोनों तरफ तो A by Q plus T by Q plus R by Q बराबर एक। तो यहाँ पर जो ए बाई क्यू है, मतलब जो अवशोषित ऊष्मा किसी पदार्थ द्वारा अवशोषित ऊष्मा और आपतित ऊष्मा, उसका जो अनुपात है उसको हम स्मॉल ए से दिखाएंगे और इसको कहते हैं अवशोषण क्षमता।
इसी तरह से टी बाई क्यू किसी पदार्थ द्वारा पारगमित ऊष्मा बटे कुल आपतित ऊष्मा, टी बाई क्यू, इसको हम स्मॉल टी से दिखाएंगे और इसको हम कहते हैं पारगमन क्षमता। साथ ही जो आर बाई क्यू है, कैपिटल आर बाई क्यू, जहां आर क्या है, परावर्तित ऊष्मा, परावर्तित ऊष्मा किसी पदार्थ द्वारा बटे कुल आपतित ऊष्मा, इसको हम स्मॉल आर से दिखाएंगे और इसको हम कहते हैं परावर्तन क्षमता। ये जो तीनों जो क्षमताएं हैं ये पदार्थ की प्रकृति पर निर्भर करती हैं और इनका कोई विमीय सूत्र नहीं होता है, ये विमाहीन राशियां होती हैं। अच्छा, अवशोषण क्षमता से हम क्या समझेंगे? जैसे कि 100 रेडिएशन आ रहा है, कोई 100 रेडिएशन आ रहा है और कोई चीज़ है वो 60 रेडिएशन को मान लो उसने एब्जॉर्ब कर लिया, तो ए क्या हो जाएगा? ए जो है 60 अवशोषित कर लिया उसने 60, और टोटल कितना आ रहा है 100, तो 60 बाई 100, स्मॉल ए क्या हो गया 0.6, मतलब कि अवशोषण क्षमता क्या हो गया 0.6, मतलब कि 60% उसने जो है उसमें विकिरण को क्या किया, अपने आप में ऑब्जर्व, एब्जॉर्ब कर लिया, अवशोषित कर लिया। काला रंग जो होता है वो अच्छा अवशोषक होता है, तो काले रंग का जो है, काले रंग का जो कपड़ा है या काला रंग जो है उसकी अवशोषण क्षमता ज़्यादा होगी। गर्मी के दिनों में बोला जाता है कि काला रंग पहन के मत जाना, क्यों? क्योंकि उसकी अवशोषण क्षमता ज़्यादा है, वो ज़्यादा से ज़्यादा उसमें विकिरण को क्या करेगी, अवशोषित कर लेगी। जो सफ़ेद रंग है उसकी रिफ्लेक्टिव पावर जो है, उसका जो परावर्तन क्षमता है ज़्यादा होता है, सफ़ेद या जो चमकीला होता है, इसीलिए गर्मी के दिनों में अक्सर सफ़ेद जो कपड़ा है पहना जाता है। क्यों? क्योंकि उसकी जो परावर्तन क्षमता है वो ज़्यादा होती है। ये जो तीनों जो क्षमताएं हैं इन तीनों का योग जो है एक होता है, मतलब कि अवशोषण क्षमता, पारगमन क्षमता और जो परावर्तन क्षमता, तीनों का योग क्या होगा, एक होगा। और कोई भी क्षमता एक से ज़्यादा नहीं होगा। जैसे अवशोषण क्षमता हमेशा एक से कम होगा। अगर हम अवशोषण क्षमता को अगर 60% मान लें, मतलब 0.6 मान लें, तो पारगमन क्षमता 0.2 और परावर्तन क्षमता 0.2, तो इस तरह से तीनों मिला के कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। कोई भी एक जो क्षमता है वो एक से ज़्यादा नहीं होगा, तीनों मिला के एक होगा। अच्छा, ऐसा कोई पदार्थ है क्या जिसका कि अवशोषण क्षमता एक हो?
हाँ, ऐसा एक पदार्थ है, ये असल में प्रैक्टिकली नहीं है, सैद्धांतिक रूप से जो है हम एक ऐसा पदार्थ जिसको हम कृष्ण पिंड कहते हैं, क्या कहते हैं? कृष्ण पिंड या ब्लैक बॉडी, उसको हम ऐसा मानते हैं कि उसकी जो अवशोषण क्षमता है एक है। अवशोषण क्षमता एक मतलब उसमें जितने भी ऊष्मीय विकिरण आपतित होती है पूरी की पूरी ऊष्मीय विकिरण को क्या कर देती है, वो अवशोषित कर लेती है अपने में, ऐसा माना जाता है। लेकिन प्रैक्टिकल में यह संभव नहीं है। हाँ, व्यवहारिक रूप से कुछ ऐसे पदार्थ हैं जिनकी अवशोषण क्षमता बहुत ज़्यादा होती है, जैसे कि दीप काजल हो गया, दीप काजल लैंप ब्लैक या प्लेटिनम काजल, इनकी अवशोषण क्षमता लगभग अंठानवे प्रतिशत होती है। मतलब अगर 100 रेडिएशन आ रहा है तो उसमें से वो अंठानवे को क्या कर दे रहे हैं, अवशोषित कर दे रहे हैं। अच्छा, ये जो ब्लैक बॉडी होते हैं या जो कृष्णिका होते हैं, इनकी प्रमुख विशेषता एक ये भी होती है कि इनको जब गर्म किया जाता है तो वे सारे तरंग दैर्ध्य के विकिरण को उत्सर्जित करते हैं। इसका मतलब ये जितने अच्छे अवशोषक हैं उतने ही अच्छे उत्सर्जक भी हैं। प्रैक्टिकली कोई भी इस तरह से, जैसे कि मैंने कहा, ब्लैक बॉडी नहीं होता है, लेकिन एक प्रायोगिक ब्लैक बॉडी हम बना सकते हैं। अच्छा, यहाँ पर ब्लैक बॉडी मतलब आप आ, सिर्फ ब्लैक ऐसा ऐसा इमेजिन मत कीजिए। ब्लैक बॉडी जो है उसका रंग जो है पूरी तरह से ब्लैक होगा ऐसा नहीं है। हाँ, जो काले रंग हैं वो अच्छे अवशोषक हैं, और जैसे कि मैंने बताया कि दीप काजल हो गया या प्लेटिनम काजल, वो काला है तो अच्छा अवशोषक है और लगभग 98 परसेंट वो अवशोषित कर लेता है। लेकिन सभी के सभी जो ब्लैक बॉडीज़ हैं वो ब्लैक कलर के होंगे ऐसा आप मत सोचिए। जैसा कि एक मैं एग्जांपल देता हूँ, फेरी की कृष्णिका या फेरी का ब्लैक बॉडी, ये ब्लैक हो ऐसा आवश्यक नहीं है। ये कैसा होता है इसकी संरचना हम देखते हैं। इसमें एक कैविटी होता है, एक गुहिका होता है, जिसमें डबल लेयर इस तरह से लगा होता है। दोनों लेयर के बीच में निर्वात होता है। निर्वात इसीलिए होता है ताकि चालन या संवहन के द्वारा ऊष्मा की हानि ना हो। इसके बीच में अंदर का जो लेयर है उसमें लैंप ब्लैक या दीप काजल का पेंट किया जाता है, और जो मुख होता है उसका जो ओपनिंग जो हिस्सा है उससे सामने जो है एक शंक्वाकार आकृति होती है। शंक्वाकार आकृति इसीलिए होती है कि अगर रेडिएशन उसमें एंटर कर रहा है तो शंक्वाकार आकृति जो है रेडिएशन को अंदर की तरफ मोड़ देती है, वो सीधा डायरेक्ट बाहर नहीं जाने देती। तो यहाँ पर जो रेडिएशन या ऊष्मीय विकिरण अंदर जाता है छोटे से उस मुख से, तो अंदर ही अंदर रिफ्लेक्ट होता है और जो दीप काजल है उसको पूरी तरह से अवशोषित कर लेती है।
यहाँ पर जो दोनों कैविटी के कैविटी के बीच में, दोनों लेयर के बीच में एक फिलामेंट लगाया जाता है एच। तो इस फिलामेंट को अगर हम गर्म करते हैं तो ये सभी तरंग दैर्ध्य के विकिरण को उत्सर्जित उत्सर्जित करता है, जिसको हम कहते हैं ब्लैक बॉडी रेडिएशन। जब हम ब्लैक बॉडी को गर्म करते हैं, जैसे यहाँ पर वो फिलामेंट की सहायता से गर्म करेंगे, तो लगभग सभी तरंग दैर्ध्य के जो विकिरण को क्या करेगा, एमिट करेगा, उत्सर्जित करेगा। याद रखिए यहाँ पर एमिट कर रहा है, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे, उत्सर्जन क्षमता एमिट कर रहा है, परावर्तित नहीं कर रहा है। तो उस एमिशन को कहेंगे ब्लैक बॉडी रेडिएशन या ब्लैक बॉडी एमिशन।